दोस्तों इस वीडियो में हम Google Pay instant loan app के बारे में डिस्कशन करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको पूरा का पूरा प्रोसेस अभी करके दिखाऊंगा लाइव एकदम कि कैसे आप घर बैठे बैठे google pay पे जाकर के, यानी जो google pay की जो ऐप है उस पे जाके कैसे आप instant personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। अच्छा, एक चीज़ और है, मतलब ये मैं आपको लाइव प्रोसेस बताऊँ ना, उससे पहले काफ़ी सारी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो एक चीज़ बताओ, अगर मैं google pay की बात करूँ, ठीक है जी, इसके पास customer आया तो क्या google pay अपनी जेब से पैसा customer को दे रहा है क्या? मान लो customer google pay पे जा रहा है, लोन के लिए अप्लाई कर रहा है, तो google pay कोई अपनी जेब से लोन customer को नहीं दे रहा। google pay का टाई अप है DMI finance, ये एक nbfc company है, google pay का DMI finance के साथ टाई अप है। मान लो customer गूगल, भाई google pay के पास करोड़ों यूजर्स हैं, है ना जी, करोड़ों यूजर्स google pay के पास हैं। उसने अपनी ऐप के अंदर एक सिर्फ छोटी सी चीज ऐड कर दी, लोन का सेक्शन, है ना। अब customer google pay पे जा रहा है, लोन अप्लाई कर रहा है, पैसा उसे DMI finance से मिल रहा है customer को, मतलब एक बार customer को पैसा मिल गया, उसके बाद कल को customer पैसा भरे, customer से DMI finance recovery करे, यानी कल को google pay ने लोन दिला दिया, google pay को DMI finance से कमीशन मिल गया, कल को लोन का क्या चल रहा है वो customer जाने या फिर DMI finance जाने, उसमें google pay का कोई लेना देना नहीं है। तो सिंपल सा पहले तो आपको ये कंसेप्ट पता होना चाहिए। ये देखो यहाँ मैंने स्क्रीनशॉट भी लगाया, यहाँ सीधा सीधा लिखा हुआ है pre qualified loans with DMI finance, यानी जो लोन दे रहा है ना google pay पे वो DMI finance दे रहा है। अच्छा, यहाँ मैंने स्क्रीनशॉट भी लगा दिया, ये google pay जो ऐप है उसका स्क्रीनशॉट लगा दिया। यहाँ पे आपको एक लोन वाला सेक्शन दिख जाएगा, इस लोन वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। अभी मैं आपको पूरा प्रोसेस आगे बताऊंगा। हालांकि मैंने दो लोगों के लिए दो लोगों के लिए लोन अप्लाई किया था देखने के लिए कि किसको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। हालांकि दोनों की सैलरी में कुछ ज़्यादा खास फर्क नहीं है। तो पहले जिसके लिए हमने अप्लाई किया वो मैंने स्क्रीनशॉट्स भी यहाँ पे लगा दिया, तो दोनों के लिए हमने अप्लाई किया है, और जो बाद में जिसके लिए अप्लाई किया था उसका मैं आपको प्रोसेस साथ साथ आगे बताऊंगा, ठीक है जी। यहाँ पे देखो, जब पहले व्यक्ति के लिए जब हम अप्लाई कर रहे थे तो उन्हें जो ज़्यादा से ज़्यादा लोन मिल रहा था वो दो लाख रुपए का मिल रहा था। वैसे google pay ये बोलता है कि हम दस हज़ार रुपये से लेकर के ज़्यादा से ज़्यादा आठ लाख रुपये का लोन देते हैं, मतलब अपने कस्टमर्स को DMI finance से जो इनका टाई अप है, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लगाया, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दे रहा है ये सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़ है। भाई देखो एक सिंपल सी चीज़ है, भाई google pay है, आप DMI finance से हमें पैसा लेकर के दो या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लेकर दो, डजेंट मैटर। हमें ये चीज़ पता होनी चाहिए कि प्रोसेसिंग फीस कम से कम लगनी चाहिए और रेट ऑफ इंटरेस्ट कम से कम लगना चाहिए। अगर मैं आज की डेट में बात करूँ बैंकों की ना, अगर मैं personal loan किसी भी अच्छे बैंक से लेने जाता हूं तो ये बारह परसेंट से लेकर के पच्चीस परसेंट तक जा सकते हैं personal loan. इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कोई बैंक आज की डेट में इससे महंगा रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा। प्रोसेसिंग फीस की बात करूं तो अमूमन एक परसेंट से लेकर के दो परसेंट बैंक चार्ज करते हैं। ये आपको पता होना चाहिए ताकि आप अच्छे से कंपेयर कर सको कि जी जिस मतलब google pay से हम ले रहे हैं तो कहीं ये ज़्यादा चार्ज तो नहीं कर रहा, ठीक है जी। अब जहां मैंने पहले व्यक्ति के लिए अप्लाई किया था तो यहाँ दो लाख रुपए के लोन के लिए अप्लाई किया था। प्रोसेसिंग फीस देखो यहाँ लिखा हुआ है साफ साफ सेवन जीरो एट जीरो रुपीज़, यानी दो लाख में से मतलब टू पॉइंट जीरो जीरो लाख में से, ठीक है जी, इसमें से सात हज़ार रुपये घटा लो तो एक तरह से एक लाख तिरानवे हज़ार रुपये मेरे अकाउंट में, मतलब जिसके लिए अप्लाई किया अगर वो दो लाख के लोन के लिए अप्लाई करते तो उसमें से सात हज़ार रुपये तो प्रोसेसिंग फीस कट जाती, यानी थ्री पॉइंट फाइव फोर परसेंट तो As a processing fees cut जाती। अकाउंट में पैसा कितना आता, एक लाख तिरानवे हज़ार रुपये। सर पे लोन कितना चढ़ता, दो लाख रुपए का। अच्छा जी, इसके ऊपर एक तरह से ब्याज अगर मैं कैलकुलेट करूं तो मैंने यहाँ कैलकुलेटर का स्क्रीनशॉट लगा दिया था। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है अगर बारह महीनों के लिए लेते हो तो किश्त बनती है उन्नीस हज़ार आठ रुपये। तो जब मैंने इसको कैलकुलेटर में डाला कि लोन अमाउंट दो लाख रुपये और एक साल के लिए डाला टेन्योर, उन्नीस हज़ार आठ रुपये की किश्त बन रही है, उन्नीस हज़ार नौ हो गया या उन्नीस हज़ार आठ आएगा, कोई बात नहीं। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना बन रहा था, पच्चीस परसेंट। तो ये पूरे की पूरी कहानी है कि पच्चीस परसेंट पे Google Pay Loan दे रहा है पहले customer को। हालांकि उनकी सैलरी पचास साठ हज़ार रुपये है, तो ऐसा नहीं कि सैलरी बेकार है और बैंकों से लोन ना मिलता, जस्ट एक ट्रायल बेसिस में हमने google pay से अप्लाई किया था। हो सकता है किसी की सैलरी बारह हज़ार होती, पंद्रह हज़ार होती, मे बी चांसेस है कि Google Pay Loan रिजेक्ट भी कर देता, क्योंकि बहुत छाँट छटा करके ही google pay, ऐसा नहीं कि सबको देता है, जैसे इंस्टेंट लोन ऐप सबको दे देती है, तो google pay पे काफ़ी छटाई होती है। दूसरी बात, रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरे हिसाब से ज़्यादा चार्ज कर रहा है, तो पच्चीस परसेंट और प्रोसेसिंग फीस three point five four percent, जो कि ज़्यादा है। अगर यही इनका मैं बैंकों से अप्लाई करता ना, मेरे को पता है इस सैलरी पे आराम से इनको कम से कम भी पंद्रह सोलह परसेंट पे बैंक से लोन मिल जाता और एक या दो परसेंट पे जो है प्रोसेसिंग फीस कटती अगर बैंक से लेते। बट खैर चलो, आपके सामने एक तस्वीर क्लियर होनी चाहिए। अच्छा, जैसे बैंकों का भी मैंने यहाँ स्क्रीनशॉट लगाया, आईसीआईसीआई बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो टेन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट से सोलह परसेंट तक जाते हैं। ऐसी एसबीआई के इलेवन परसेंट से personal loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट शुरू हो जाते हैं। यहाँ एचडीएफसी का स्क्रीनशॉट लगा रखा है कि इसके टेन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट से पच्चीस परसेंट तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जा सकते हैं और एक्सिस बैंक के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये टेन पॉइंट फोर नाइन परसेंट से शुरू हो जाते हैं। एक मैंने खुद भी personal loan लिया था आईसीआईसीआई बैंक से, इसका भी स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ लगा दिया है। ये तीन लाख सत्रह हज़ार रुपये का मैंने लोन लिया था, ठीक है जी, ये तीन लाख सत्रह हज़ार कैलकुलेटर में मैंने डाला, बारह महीनों के लिए लिया था और ईएमआई बनी थी अट्ठाईस हज़ार तीन सौ साठ रुपये। तो यहाँ पे देखो आ, एक साल का टेन्योर डाला, ईएमआई बनी थी अट्ठाईस हज़ार तीन सौ साठ, तो यहाँ तीन सौ तिहत्तर है, तो ये तीन सौ साठ तेरह रुपये का ही फर्क है। खैर, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना निकल के आया, थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट। तो वही चीज़ है, ये तो मेरा खुद का एग्जाम्पल है कि थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट पे तो मैंने खुद भी बैंक से लोन लिया है, लेकिन वही चीज़ है कि google pay जो है वो थोड़ा सा महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे देता है, ठीक है। अब इसका देखो होता क्या है ना, बैंकों से लोन आसानी से मिलता नहीं है, मतलब किसको नहीं मिलता, जैसे मान लो किसी का कोई आईटीआर प्रॉपर नहीं फाइल कर रहा है ना, या फिर किसी की सैलरी आ रही है लेकिन कम है, तो ऐसे में चांसेस हैं कि google pay से लोन मिल जाए। लेकिन जहां तक मेरे को लगता है ना कि google pay भी आंख बंद करके लोन नहीं दे रहा, कि सबको आंख बंद करके लोन नहीं दे रहा। बाकी कुछ कुछ ऐसी ऐप्स हैं, हालांकि मैं किसी भी इंस्टेंट लोन ऐप को रिकमेंड नहीं करता, बट कुछ कुछ ऐसी, बट छोड़ो यार वो बकवास ही काम है, मतलब इंस्टेंट लोन ऐप वाला जो काम है ना वो एकदम बेकार काम है, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट के नाम पे ना, मतलब जिसको बोलते हैं ना कि मजबूरी का फायदा उठाने वाला बिजनेस है वो इंस्टेंट लोन ऐप वाला। तो खैर चलो हम google pay को ही डिस्कस करते हैं, तो इसी के ऊपर ही स्टिक रहते हैं। तो देखते हैं बाकी दूसरे के लिए जो अप्लाई किया था उसका क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल के आता है। तो यहाँ पे अभी तक ये तस्वीर थी, अब एक बार मैं आपको फटाफट अप्लाई करने का प्रोसेस भी बता देता हूँ। अब google pay पे लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आपको ये google pay वाली जो ऐप है उसे इंस्टॉल करना है। अच्छा जी, ऐप इंस्टॉल करने के बाद जब आप इस पर नीचे आओगे ना तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये मतलब रिवॉर्ड्स, ऑफर, रेफरल्स, उसके नीचे एक ऑप्शन दिखेगा गेट अ लोन का। अब इनका इंटरफेस ना कई बार चेंज होता रहता है, है ना, मतलब कई बार गेट अ लोन, कई बार लोन, तो डिपेंड करता है, कई बार इंटरफेस चेंज सा होता रहता है ना। अब यहाँ पे देखो गेट अ लोन का ऑप्शन दिख रहा है, तो इस इसके सामने अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। अच्छा जी, क्लिक करने के बाद अब नेक्स्ट पेज से कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ये मैंने आपको पीपीटी पे स्क्रीनशॉट भी दिखाया था कि दस हज़ार कम से कम लोन है और ज़्यादा से ज़्यादा आठ लाख रुपए के लोन के लिए आप मतलब ये ऑफर करते हैं ना। तो कुछ नहीं है, बस ठीक है, लोन टेन्योर दिखा रहा है, कम से कम छः महीने के लिए लेना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप चार साल के लिए ले सकते हो, तो सारी चीज़ें ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट दिखा रहा है कि thirteen point nine nine percent से शुरू है, ठीक है। कुछ नहीं करना आपको, सिंपली नीचे अप्लाई नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही अब अप्लाई नाउ के ऑप्शन पर क्लिक किया, थोड़ा सा ये अगले पेज पे ले गया लोडिंग टाइम लेके। अब अगले पेज पे ये बोल रहा है कि आपको सबसे पहले अपनी जो है ईमेल आईडी एंटर करनी है। जो भी ईमेल आईडी आप रखवाना चाहते हो बैंक इसके साथ, DMI finance के साथ रजिस्टर करवाना चाहते हो, वो ईमेल आईडी एंटर करनी है। नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। अच्छा जी, नीचे एक आपको ओटीपी दिखाया गया, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर फिर आपको क्लिक करना है। अच्छा जी, उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि जिस भी जगह हाल फिलहाल आप रह रहे हो वहाँ का पिन कोड आपको एंटर करना है। अब ज़रूरी नहीं है कि मतलब हो सकता है कि किसी का आधार कार्ड में एड्रेस दिल्ली का है और हाल फिलहाल वो मुंबई में रह रहा है, तो मुंबई का पिन कोड यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है जी। अच्छा, ये करने के बाद सिंपली नीचे फिर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा, नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगले पेज पर ये बोल रहा है कि आपको अपने पैन कार्ड की डिटेल्स एंटर करनी है। अब आपको अपना पैन कार्ड उठाना है, वहां पे जो भी एज it is नाम लिखना है, नाम में कोई गलती नहीं करनी, तो जो भी नाम आपका पैन कार्ड पे लिखा है वो नाम एज it is enter करना है। नीचे पैन कार्ड नंबर एंटर करना है, तो पैन कार्ड पे एक नंबर लिखा होता है ना, पैन नंबर, वो नंबर एंटर करना है सिंपली नीचे। उसके बाद आपको फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा जी, नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगले पेज पर यह बोल रहा है कि आप का मोड क्या है, मतलब पैसा कैसे कमाते हो भाई, सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो जो भी आप हो, जैसे ज़्यादा चांसेस क्या होते हैं ना कि सैलरीड क्लास लोगों को personal loan आसानी से मिलता है, तो सैलरीड, खैर मैं जिसके लिए अप्लाई कर रहा हूँ वो सैलरीड ही है, तो सैलरीड सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आपको फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा, नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि आप अपनी मंथली इनकम एंटर कर दीजिए, ठीक है। तो एक चीज़ है, प्रोबेबिलिटी यही ज़्यादा होती है कि कम से कम आप बीस पच्चीस हज़ार अपनी मंथली इनकम एंटर करो यहाँ पे, ठीक है जी। तो यहाँ पे जो भी आपकी इनकम है वो एंटर कर दीजिए। जैसे उदाहरण के तौर पर मैं यहाँ पे बीस हज़ार रुपये एंटर कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है जी। उसके बाद मंथली इनकम एंटर करने के बाद सिंपली नीचे फिर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपको ले जाएगा। नेक्स्ट पेज पे ये बोल रहा है कि आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, भी आप मेल हैं फीमेल हैं, ठीक है, मतलब जो भी आपका जेंडर है वो उसे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आपको सिंपली नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा जी, नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फिर ये बोल रहा है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आप एंटर कर दीजिए। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जो डिटेल है वो पैन कार्ड पे लिखी लिखी भी हुई है यहाँ पे बात कि जो पैन कार्ड पे डिटेल है ना एज it is वही आपको एंटर करनी है। नाम की स्पेलिंग, डेट ऑफ बर्थ, कुछ भी उससे मिसमैच नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहीं पर ही रिजेक्ट हो जाएगी। तो डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद सिंपली मेरे को यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा जी, अब नेक्स्ट पेज पे बोल रहा है कि ऐड करंट होम एड्रेस। अब करंट होम एड्रेस में मैंने आपको बताया ना कि जैसे मान लो किसी का एड्रेस आधार कार्ड पे एड्रेस दिल्ली का है, लेकिन हाल फिलहाल वो मुंबई में रह रहा है, तो उसे मुंबई वाला एड्रेस यहाँ एंटर करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे जो ऑटोमेटिकली मैंने ब्लर कर दिया है, ऑटोमेटिकली जो ये एड्रेस दिखा रहा है ना, ये वाला जो ऑटोमेटिकली एड्रेस दिखा रहा है ना, ये आधार वाला एड्रेस दिखा रहा है, मतलब जो आधार कार्ड का एड्रेस है वो दिखा रहा है। लेकिन अगर हाल फिलहाल अब जो भी अप्लाई कर रहा है वो किसी दूसरी जगह रह रहा है, तो नीचे एडिट एड्रेस का एक ऑप्शन आ रहा है। ये एडिट एड्रेस पे क्लिक करके आपको फिर जहां आप हाल फिलहाल रह रहे हो ना वो एड्रेस एंटर करना पड़ेगा। अच्छा, नीचे ये दिखा भी रहा है कि चूज रेजिडेंस टाइप, तो आपका रेजिडेंस टाइप क्या है जहां आप हाल फिलहाल अभी रह रहे हो। जैसे मान लो किसी का एड्रेस दिल्ली का है आधार पे और वो दिल्ली में ही हाल फिलहाल अपने घर पे ही रह रहा है, तो उसको चेंज करने की जरूरत नहीं है। नीचे रेजिडेंस टाइप में वो खुद का भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि ओन्ड है, जैसे मैंने यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, मैं यहाँ पे देखो जैसे ओन्ड सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ पे खुद का सिलेक्ट कर लिया। मान लो किसी का एड्रेस आधार पे दिल्ली का है, वो मुंबई में रह रहा है, तो उसने मुंबई का एड्रेस एंटर कर दिया, फिर वहां पे उसे दिखाना पड़ेगा कि वो रेंटेड एड्रेस है। तो जो भी है वो सेलेक्ट करने के बाद सिंपली नीचे आपको फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पे ये बोल रहा है कि आप इस एड्रेस पे कितने समय से रह रहे हो, तो मान लो एक साल से, जीरो महीनों से, डेढ़ साल से, तो एक साल पाँच महीने, ऐसा छः महीने सॉरी, वो कर दिया। अच्छा जी, ये करने के बाद सिंपली फिर आपको दोबारा नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा, अब नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि आप अपनी एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स एंटर कर दीजिए, जैसे कि जिस कंपनी में आप काम करते हो तो उस कंपनी का नाम एंटर कर दीजिए। जैसे मान लो अगर सपोज करो कोई मेरे पास जॉब कर रहा है तो कंपनी का नाम यहाँ लिख सकता है XY Axis Education. अच्छा, नीचे लिख सकता है कि टोटल कितना वर्क एक्सपीरियंस है, एक साल, दो साल, पाँच साल, तो वो सारी चीज़ें जो भी है आपकी एम्प्लॉयमेंट डिटेल वो डालने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा जी, उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि ऐड your work address, तो यहाँ पे नीचे ना लोकेशन आ जाएगी। जैसे अब वर्क एड्रेस चंडीगढ़ का हो गया, ठीक है, तो जैसे मान लो मैं अगर अपने एम्प्लॉय के लिए करता हूँ तो यहाँ पे चूज एड्रेस पे जा करके ना, तो यहाँ ऑटोमेटिकली देखो ये एड्रेस उठा भी रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप चंडीगढ़ लोकेशन में जो भी नियर बाय, अब मैं यहाँ पे एड्रेस तो नहीं बता सकता, तो वहाँ पे पूरा का पूरा आपको एक तरह से एड्रेस यहाँ दिखा भी रहा है कि ऐड एड्रेस कंप्लीट डिटेल, तो यहाँ पे एड्रेस आपको टाइप करके पूरा का पूरा जो एड्रेस है वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि एड्रेस डिटेल डिटेल एंटर करनी है, तो यहाँ पे कंप्लीट जो भी पूरा का पूरा लैंडमार्क के साथ एड्रेस है वो सारी की सारी एड्रेस डिटेल एंटर करने के बाद सबसे नीचे फिर आपको सेव एड्रेस के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है जी। सेव एड्रेस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है ऐड your work address, मतलब एक तरह से और ज्यादा इसकी डिटेल मांग रहा है। तो अगर सब कुछ ठीक है, मतलब एडिट कर सकते हो अगर कुछ करना चाहो, अगर सब कुछ ठीक है तो सिंपली आपको फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब उसके बाद नेक्स्ट पेज पर यह बोल रहा है add details for your loan. अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि दस हज़ार से लेके आठ लाख तक इसकी रेंज है, आपको कितना लोन चाहिए। अब मैं यहाँ पे पूरा ही सेलेक्ट कर लेता हूँ आठ लाख रुपए। अब आठ लाख सेलेक्ट करने के बाद ज़रूरी नहीं है कि मेरे को ये आठ लाख ही ले, लेकिन मैं अपनी सेफर साइड के लिए एक बार तो आठ लाख ही सेलेक्ट कर लेता हूँ कि मेरे को आठ लाख का ही लोन चाहिए। हो सकता है मेरे को दस हज़ार का लोन दे, हो सकता है पचास हज़ार का दे, दो लाख का दे, पाँच लाख का दे, वो फिर इसकी चॉइस है, वो पैन कार्ड के ऊपर डिपेंड करेगा अप्लाई करने वाले के लिए। लेकिन एक बार के लिए तो हमें आठ लाख रुपए का लोन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना चाहिए। वो सेलेक्ट करने के बाद सिंपली हमें फिर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पेज पर ये टर्म्स एंड कंडीशन वाला पेज ओपन हो गया। यहाँ पे जितनी भी टर्म एंड कंडीशन है इनको आप एक्सेप्ट कर लो और उसके बाद सबसे नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अच्छा, क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर ये क्या बोल रहा है, ये थोड़ा सा ना ये लोडिंग टाइम ले रहा है और ये बोल रहा है कि 90 सेकंड का ये थोड़ा सा लोडिंग टाइम ले रहा है, तो इसके ऊपर आपको वेट करना पड़ेगा। ये लोडिंग टाइम होने के बाद नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि आप जिसके लिए अब हम अप्लाई कर रहे हैं वो एक लाख पच्चीस हज़ार के लोन के लिए एलिजिबल है। रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ पे इसने लिखा है कि मंथली ईएमआई जो है अगर मैं 18 महीनों के लिए लेता हूँ, डेढ़ साल के लिए, तो आठ हज़ार पचानवे रुपये बनेगी। दूसरी चीज़ क्या है, लोन टेन्योर 18 महीने यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है और एक लाख पच्चीस हज़ार, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इनका बन रहा है 19.99%। तो इस केस में 20% पे हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट पे personal loan ये ऑफर कर रहा है। और पिछले वाले केस में कितने पे ऑफर कर रहा था, पिछले वाले जो मैंने आपको पीपीटी पे दिखाया था, जो पहले वाले के लिए अप्लाई किया था, वहाँ 25% पे जा रहा था, तो 20%। अब 20% पे अगर कोई ऑफर कर रहा है ना तो मेरे को लगता है कि ले लेना चाहिए, लेकिन 25% थोड़ा कॉस्टली हो जाता है। मैं कहूँगा कि फिर इसको छोड़ के बैंकों से हमें प्रेफर करना चाहिए। तो वही चीज़ है कि एटलीस्ट पकड़ के चलो यार, देखो अगर बैंकों से लोगे आपका सिबिल ठीक है ना, तो मुझे नहीं लगता है इन ऐप्स के पास आपको आने की जरूरत है। उस केस में बैंक ही ज़्यादा बेटर है। कि मैंने आपको अपना भी स्क्रीनशॉट दिखाया था कि 13.44% पे मेरे को आईसीआईसीआई से personal loan मिला। किसी का मेरे से भी अच्छा सिबिल हो तो हो सकता है कि 11% 12%, क्योंकि 10.5% से तो बैंकों के रेट ऑफ इंटरेस्ट शुरू हो जाते हैं। बट ठीक है, चलो कई बार डायरेक्ट वो भी होता है कि जल्दी मिल जाता है, मतलब ठीक है, पर मेरा हमेशा ये रहता है कि पहले जो आपको बैंकों से ही प्रेफर करना चाहिए। ठीक है जी, चलो उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ ये सारी की सारी चीज़ें आगे इसने दिखा दिया। लोन अमाउंट एक लाख पच्चीस हज़ार है। फीस की अगर मैं बात करूँ तो ये दिखा रहा है कि फोर फोर टू फाइव। एक बार मैं इसको ना कैलकुलेटर पे आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ, ठीक है, एक सेकंड रुको। आ, मैं कैलकुलेटर पे जाऊँ तो four four two five against एक लाख पच्चीस हज़ार है ना, इंटू में हंड्रेड, तो ये मेरे आ गई थ्री पॉइंट फाइव फोर परसेंट। तो इस केस में भी प्रोसेसिंग फीस जो है वो three point five four percent ही चार्ज कर रहा है, ठीक है जी। अब यहाँ पे ये सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट बीस परसेंट आ गया। अगर आपको सब कुछ ठीक लगता है तो नीचे आप कन्फर्म के ऊपर, कंफर्म लोन का जो ऑप्शन आ रहा है इसके ऊपर आप क्लिक कर दोगे। चलो एक बार इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अगले पेज पे आ गया कि your application is approved, मतलब ये थोड़ा सा लोडिंग टाइम लेगा, फिर लिखा आ जाएगा कि your application is approved. तो यहाँ पे पूरी की पूरी केवाईसी वेरिफिकेशन और ये सारी सारी चीज़ें बस पड़ी हैं। तो हमें यहाँ केवाईसी वेरिफिकेशन करनी है, तो सबसे नीचे मैं यहाँ पे स्टार्ट केवाईसी के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है जी। तो स्टार्ट केवाईसी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर ये बोल रहा है कि टेक अ सेल्फी, तो आपको कुछ नहीं करना, तो यहाँ पे बस अपना कैमरा यहाँ से मतलब टेक अ सेल्फी वाला जो ऑप्शन है ना, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली आपके सामने आपका जो है वो कैमरा ओपन हो जाएगा और आपको जो है यहाँ से अपनी सेल्फी ले लेनी है, ठीक है जी। चलो सेल्फी लेने के बाद उसके बाद ये दिखा रहा है, यहाँ पे हमने थोड़ा सा लोडिंग टाइम ले रहा है। टेक अ सेल्फी लेने के बाद यहाँ पे हमारी सेल्फी आ जाएगी। नीचे बस सेल्फी के जो सबसे नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है ना, इस सबमिट के ऑप्शन पर बस आपको क्लिक करना है, ठीक है जी। उसके बाद अगले पेज पर ये बोल रहा है कि जो DMI finance है, ठीक है जी, यहाँ से इसकी थोड़ा ई मैंडेट वाला काम बचा हुआ है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद ये जो कैप्चा है ये एंटर करना है। उसके बाद सिंपली नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे होगा क्या ना कि आपको अपना ई मैंडेट करना पड़ेगा। मान लो ये अकाउंट जो ये लोन अमाउंट है ये आपके बैंक अकाउंट में तो चला जाएगा, लेकिन हर महीने जो किश्त है वो ऑटो डेबिट कटती रहे तो उसके लिए ई मैंडेट करना पड़ता है, ठीक है जी। तो ये करने के बाद अगले पेज पे ये लोन अमाउंट दिखा रहा है। यहाँ पे बस आपको नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड किसी को भी सिलेक्ट करके आप अपना ई मैंडेट पूरा कर सकते हो। करना कुछ नहीं है, बस नीचे अपना बैंक का जो नाम है वो एंटर करना है, अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, भी सेविंग्स अकाउंट है, करंट अकाउंट है, भी किस अकाउंट से आप चाहते हो कि पैसा अपने आप कटता रहे, है ना। फिर नीचे अकाउंट नंबर एंटर करना है, जो भी बैंक है आपका उसका अकाउंट नंबर। फिर नीचे आपको आईएफएससी कोड एंटर करना है, ठीक है। तो ये सारी अकाउंट होल्डर का नेम एंटर करना है और यहाँ पे आपको परमिशन देनी है कि हाँ जी इस बैंक से जो है पैसा ऑटोमेटिकली कटता रहे और इसी बैंक में ही जो google pay वाला पैसा है वो अकाउंट में ट्रांसफर किया जाए, ठीक है जी। तो ये करने के बाद यहाँ पे अगले पेज पे बोल रहा है कि your loan is approved and on the way to your bank account. तो मतलब एक तरह से जो ये लोन अमाउंट है वो एक तरह से वो हो चुकी है, मतलब क्या बोलते हैं आप यहाँ पे जब ये प्रोसेस आएगा ना इसके बाद एक से दो घंटे का आपको टाइम लगेगा, मतलब इस प्रोसेस के बाद एक से दो घंटे का टाइम लगेगा जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आने के लिए, ठीक है जी। तो जब एक से दो घंटे के बाद आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा उसके बाद कभी भी आप जो है ये google pay वाली जो लोन, मतलब google pay पे आप जाओगे और लोन वाले सेक्शन में जाओगे ना, तो उसके बाद फिर कुछ हमेशा आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा कि जैसे ये लोन अमाउंट एक लाख बीस हज़ार रुपये है, ई एम आई जो है ये दिखा रहा है, मतलब आप पे करना चाहो तो कभी भी पे भी कर सकते हो। तो फिर हमेशा आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहीं से ही आप google pay पे जाके मतलब एक बार के लिए एक से दो घंटे के बाद, मतलब आपके जब अकाउंट में ये पैसा, क्योंकि एक से दो घंटे का टाइम मिलेगा, जब ये पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा ना, उसके बाद कभी भी जब आप google pay वाली ऐप पे जाओगे तो लोन वाले सेक्शन में ही जाना, वहाँ पे जाके आप कभी भी इसे जो है अपना पेमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। मतलब जब पैसा किश्त जल्दी भरना चाहो या कभी भी पे करना चाहो या ऑटो डेबिट तो आपका लगा ही हुआ है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप google pay ऐप पे भी ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था। बाकी मैं यही कहूँगा कि सबसे पहले हमेशा ना बैंकों को प्रेफर करो, ये जितनी भी इंस्टेंट लोन ऐप्स है ये सेकेंडरी रखो, मतलब मतलब वही चीज़ है कि काफ़ी ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट ये लोग चार्ज करते हैं। बाकी ये थी एक छोटी सी video Google Pay instant loan app के ऊपर। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अभी के लिए this is end of the video. Thanks for listening and thank you all.